तो ये सरकार छीन लेंगी और इसलिए कॉंग्रेस आप पर इन्हेरिटेंस टैक्स आपकी विरासत पर टैक्स लगाना चाहती है भाई और भेनों इन्हेरिटेंस टैक्स टे जुड़े जो तथ्य अम निकल कर सामने आ रहे हैं वो देश की आँखे खोलने वाले हैं जरा ध्यान से सुना जाए आप भी ध्यान से सुनिये और मेरे देश के दिग्यज पत्रकार भी जरा सुन ले मिडिया वाले भी सुन ले और उनकी जो इकोसिस्टिम हना जो हर दिन मोधी के बाल की खाल उतारने में लगी हुई है वो भी जरा सुन ले कान खोल करके देश के साथ कैसा कैसा पांप हुआ है मैं आज देश के सामने पहली बार एक दिल्चस्प तथ्या आपके सामने रखना चाहता हूँ जब देश की एक प्रधान मंत्री बहन इंदराजी नहीं रही तो उनकी जो मिलकत थी उनकी जो प्रापर्टी थी वो उनकी संतानों को मिलनी थी लेकिन पहले ऐसा कानून था कि वो उनको मिलने से पहले एक हिस्चा सरकार ले लेती थी कॉंग्रेस ने पहले ऐसा कानून बनाया था सब चर्चा थी और व्यापक रुप से चर्चा थी कि जब इंदराजी नहीं रही और उनके बेटे राजिव गांदी जी को ये प्रापर्टी मिलने की थी लिकर के गई थी तो अब सरकार कोई पैसा चला न जाए प्रापर्टी को बचाना था तो इन्होंने क्या कर दिया उस प्रापर्टी को बचाने के लिए अपनी माता इंदरा गांदी से मिले हुए पैसों को बचाने के लिए उस समाए के प्रधान मंत्री स्रिमान राजीव गांदी ने अपनी संपत्ती बचाने के लिए पहले जो इन्हेरिटन कानून था उसको समाप्त किया और खुद के पैसे बचा लिए खुद पर आई तो कानून हेटा दिया और अब वहां मामला निपट गया तो आज भी सत्ता पाने के लावेत में ये लोग वही कानून जादा कड़ाई से वापस लाना चाहते हैं बीना टेक्स के अपने परिवार की चार चार पीडियों की अकूत धन दौलत हासी करने के बाद अब ये लोग आप जैसे सामान्य मानवी की विरासत आपकी महनत की कवाई जो आपने अपने बच्चों के लिए बच्चत करके रखा है उस पर टेक्स लगा करके आधी संपत्ति लूटना चाहते हैं और इसलिए ही तो देश कह रहा है कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के साथ भी और जिन्दगी के बाद भी साथियों आपके और कॉंग्रेस के आपके साथ खिलवार करने के उनके जो इरादे है कॉंग्रेस के इन खतरनाक इरादों के बीच आपके हकों की रख्षा के लिए ये मोदी दिवार बनके खड़ा है ये गाली गलोच इसलिए हो रहा है क्योंकि मोदी 56 इंच का सीना तान करके खड़ा हो गया है इनके मन सुबे सफल नहीं होंगे इनके मन सुबे सफल नहीं होंगे